मी एक शेत्करिया है अग्रो विजनिक चाइनल माजा आए है भारत में जन्में एक मठवासी संत एक युवा सन्यासी के रूप में भारतिय संस्कृति की सुगंग विदेशों में भी खेरने वाले ऐसे महापुरुष्थ है स्वामी विवेकनन्द उठो जागो और अपने लक्षे की प्राप्ति से पूर्व मत रुको स्वामी विवेकनन्द का ये क्रांती वाक्य आज भी युवाजन को प्रेरित करता है संपूरुन विश्व में हिंदू धर्म का महतू बताने में उनका योगदान बहुत बड़ा रहा है दोस्तों आप हैं बलेक डायरी के संग और देख रहे हैं बायोग्राफियों की लिजय हैं और ये है एपिसोड नमबर फर्स्ट आज हम बात करेंगे स्वामी विवेकनन्द के बारे में स्वामी विवेकनन्द का जन्म 12 जन्वरी 1863 को कलकता में हुआ इनके पिता श्री विश्वनात दत कलकता हाइकोट में एक प्रसिद वकील थे इनकी माता श्रीमती भूगनेश्वरी देवी जी धार्मिक विजारों की महिला थी नरेंदर के चरित्र में जो भी महान है वो उनकी सुशिक्सित और विजार्शील माता की शिक्षा का ही परिणाम है एक पुस्तकाले से वो रोज किताबें वलाते और उसे वापस कराते एक दिन करमचारी ने पूछ लिया कि तुम किताबें पढ़ने के लिए ले जाते हो या सिर्फ देखने के लिए विवेकानन जी बोले पढ़ने के लिए आप कुछ भी पूछ लीजे करमचारी ने एक प्रश्ट खोला और उसका नमबर बता कर पूछा कि बताओ उस पर क्या लिखा है विवेकानन ने बिना कुछ देखे उस प्रश्ट का हूँ बहु सारा विवरन बता दिया नरेंद्र की बुद्धी बच्पन से बड़ी तिव्र थी और प्रमात्मा को पाने की लालसा भी प्रबल थी इस है तू वे पहले ब्रह्म समाज में गए किन्तु वहाँ उनके चित को संतोश नहीं हुआ वे वेदान्त और योग को पश्चिम संस्कृती में प्रचलित करने के लिए अपना महतुपूर्ण योगदान देना चाहते थे रामकृष्ण परमहंस की तारीफ सुनकर नरेंद्र उनसे तर्क करने के उद्देश्य से उनके पास गए किन्तु उनके विचारों से प्रभावित होकर उन्हें गुरु मान लिया परमहंस की गृपा से उन्हें आत्म साक्षातकार हुआ नरेंद्र परमहंस के प्रिय शिस्यों में से सर्वो परी थे 25 वर्ष की उम्र में नरेंद्र ने गेरुआ वस्तरधारन कर सन्यास ले लिया और विश्व भर्मन पर निकल पड़े 1893 में वे शिकागु विश्व धर्म परिशद में भारत के प्रतिनी दिबन कर गए किन्तु उस समय यूरोप में भारतियों को हीन द्रश्टी से देखते थे लेकिन उगते सूरज को कौन रोग पाया है वहाँ लोगों के विरोध के बावजूद एक प्रोफेसर के प्रियास से स्वामे जी को बोलने का आउसर मिला स्वामी जी ने बहनों और भाईयों कहकर श्रोदाओं को संबोधित किया स्वामी जी के मुख से ये शब्द सुनकर कर्दल द्वनी से उनका स्वागत हुआ श्रोदा उनको मंत्र मुख्द सुनते रहे और निर्धारित समय कब बीट गया पदा ही ना चला अध्यक्स गिबन्स के अनुरोध पर स्वामी जी आगे बोलना शुरू किये और बीस मिनट से अधिक बोले उन्होंने कहा कि जब हम किसी व्यक्ति या वस्तू को उसकी आत्मा से प्रथिक रखकर प्रेम करते हैं तो फलते हमें कश्ट भोगना पड़ता है अधर हमारी कोशिश होनी चाहिए कि हम व्यक्ति को आत्मा से जोड़ कर देखें या उसे आत्म स्वरूप मान कर चलें तो फिर हम हर इस्थिती में शोक, कश्ट, रोग, द्वेश, तथस्त रहेंगे, निर्विकार रहेंगे स्वामी विवेका नंद चार वर्ष तक अमेरिका के विभिन शहरों में भारती आध्यात्म का परचार परसार करते रहे वर्ष 1887 में वे स्वदेश लोटकर आए घर लोटकर उन्होंने देशवासियों का अहवान किया नया भारत निकल पड़े, मोची की दुकान से, भड़ भूजे की भाड से, कार खाने से, हाट से, बाजार से निकल पड़े जाडियों से, जंगलों से, पहाडों से इस प्रकार उन्होंने आजादी की लड़ाई के लिए लोगों का आहवान किया उसके बाद उन्होंने देश-विदेश की व्यापक यात्राएं की रामकृष्ण मिशन की इस्थापना की और धार्मिक आडंबरूं, रूडियों, पुरोहित वाद से लोगों को बचने की सलाह दी अपनी विजार क्रांती से उन्होंने लोगों और समाज को जगाने का काम किया रविंद्र नाट्यगोर ने उनके बारे में कहा कि यदि आप भारत को जानना चाहते हैं तो विवयकरनंद को पढ़िये उनमें आप सब कुछ साकारात्मक पाएंगे, नकारात्मक कुछ भी नहीं रोमा रोला ने उनके बारे में कहा उनके द्वित्ति होनी की कल्पना करना भी असंभव है और वे जहां भी गए सर्व प्रथम ही रहे चार जुलाई 1902 कुवे 49 वर्ष की अलपायू में स्वामी विवेकानंद ब्रह्म लीन हो गए उनके क्रांतिकारी विजार आज भी जन जन को जंक्रित करते रहते हैं दोस्तों ये थी स्वामी विवेकानंद जी की बायोग्राफिक